हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel Eklavya astrology में। और दोस्तों आज का जो वीडियो है वो है राहु के गोचर के ऊपर कि राहु का गोचर मेष राशि में जो होने वाला है। बहुत सारे लोगों को लगता है कि होने वाला है, लेकिन ऑलरेडी वो हो चुका है। ऑलरेडी आपको जो है मेष राशि में बैठे हुए राहु के रिजल्ट महसूस हो रहे होंगे, ठीक है, क्योंकि लास्ट डिग्री में भी है और ट्रू नोड और मीन नोड के हिसाब से ऑलरेडी राहु एरीज में जा चुका है, ठीक है। सो अलग अलग लग्नों के लिए क्या रिजल्ट होंगे उसके उसके ऊपर आज चर्चा की जाएगी। और मैं लगभग मेष लगन से लेकर के कन्या लगन तक मैं एक्सप्लेन करूंगा कि आपके लिए कैसे रिजल्ट रहने वाले हैं। आप में से जो कोर्सेज में इंटरेस्टेड हैं, कोर्सेज स्टार्ट हो रहे हैं अप्रैल के महीने में, फाउंडेशन कोर्स, प्रेडिक्टिव लेवल 1 और नक्षत्र कोर्स 2022, नक्षत्र कोर्स 2022 वो स्टार्ट होने वाला है सेकंड बैच। तो आप इंटरेस्टेड जो लोग हैं वो कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए लेते हैं पहला लगन, मेष लगन, कि भाई आपके लिए राहु का गोचर आपके लगन में होने वाला है, तो आपके लिए वो क्या रिजल्ट देगा, ठीक है। जैसे राहु का गोचर आपके लिए होगा यहाँ पे, तो आप सबसे पहले दो चीजें हैं, एक मून कुंडली यानी कि चंद्र लगन, दूसरा लगन, और तीसरा सबसे इफेक्टिव जो मेथड होता है वो होता है कि गोचर जहां कर रहा है ग्रह, क्या यहाँ पे कोई प्लेनेट बैठा हुआ है या उसके पंचम या नवम में कोई प्लेनेट या उसके सप्तम में कोई प्लेनेट तो नहीं बैठा हुआ, उसके कारक तत्व को बहुत ज्यादा इफेक्ट जरूर करता है, ठीक है। तो पहले हम बात करेंगे कि अगर मेष राशि है आपकी, ठीक है, मेष राशि है आपकी और आपके लगन में आ रहा है, मान लीजिए चंद्रमा मेष राशि का है तो आपके लगन में आएगा चंद्र लगन के हिसाब से, और अगर मेष लगन है तब भी लगन के हिसाब से आएगा, ठीक है। हालांकि गोचर देखना चंद्र कुंडली लगन कुंडली इस तरीके से नहीं देखा जाता है, लेकिन फिर भी हम जनरल चीजों के बारे में आज डिस्कशन कर सकते हैं। कंप्लीट मैं नहीं बता सकता क्योंकि चंद्र कुंडली से कुछ और चीजें दिखाता है और लगन कुंडली से कुछ और चीजें दिखाता है गोचर। जैसे भाई चंद्र कुंडली के दशम भाव में अगर राहु का गोचर हो रहा है, ठीक है, और लगन कुंडली से वो चतुर्थ भाव में जा रहा है, तो इसके कंबाइंड रिजल्ट कुछ और होंगे, दोनों को कंबाइंड किया जाता है। पर हम बात मेन आज लगन की करते हैं, ठीक है। मेष लगन वालों के लिए लगन में राहु का गोचर हो रहा है। अब देखिए आपके लगन में मेष राशि पड़ती है। मेष राशि आप देखिए अग्नि तत्व की राशि है, उसके अंदर मंगल के गुण है, मंगल के मूल त्रिकोण राशि है, तो उसके अंदर एक फायर है, उसके अंदर एक नई शुरुआत है कि कालपुरुष कुंडली की शुरुआत होती है एरीज से, और एरीज यानी मेष राशि आपके सिर को रिप्रेजेंट करती है, यानी राहु अब आपके सर के ऊपर है। सो, किसी भी तरीके के आपके अंदर एक अग्रेशन ला सकता है, किसी भी तरीके की मिसअंडरस्टैंडिंग। अभी आप देखेंगे दुनिया में क्या होने वाला है, राहु जैसे ही मेष राशि में आएगा, there will be huge explosions, war, misunderstanding, लोग लोग इंपेशेंट हो जाएंगे, लोग ज्यादा सोचेंगे नहीं कुछ करने से पहले। एक मिसअंडरस्टैंडिंग, अफवाह के माध्यम से आपको बहुत सारी ऐसी चीजें देखने को मिलेंगी जो शायद हमने सोची नहीं। अभी राहु टॉरस में था तो वो ट्रेलर है कि वॉर हो रहा है और चीजें हो रही है। अभी जब एरीज में आया है तो आप देखिएगा ये लोगों के अंदर बहुत ज्यादा जल्दबाजी कर, करना है ना, इंपेशेंट होकर के डिसीजन लेना, आपस में लड़ना, सांप्रदायिकता का फैलना, ये सब चीजें यहाँ पे प्रोमिनेंटली राहु करेगा। अब राहु आपके लगन में आया तो आपको बहुत सोच समझ के डिसीजन लेना है, क्योंकि आपके लगन को इफेक्ट करेगा, आपकी बुद्धि, लगना इज योर बुद्धि, लगन को लगन आपकी बुद्धि को रिप्रेजेंट करता है, इंटेलिजेंस को रिप्रेजेंट करता है। तो राहु यहाँ पे आपके अंदर एक जल्दबाजी लाएगा, आप चाहेंगे कि मैं जल्द जल्दी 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 कार्य को करूं, ठीक है, डिसीजन लूं, या आपके अंदर आपके अंदर एक ऐसी फायर लाएगा कि आप हमेशा इंपेशेंट रहने वाले हैं, अभी कुछ टाइम के लिए इंपेशेंट रहने वाले हैं आप, शॉर्टकट ढूंढेंगे आप, बहुत एक किसी चीज को लेकर के ऑब्सेशन आ जाता है, कोई आता है ना कि यार पैसा कमाना है या जॉब करना है तो काम में लगे हुए तो लगे हुए है ना, इस तरीके से आपके अंदर वो राहु आपकी फायर आपकी उसको बढ़ाएगा। दूसरा, राहु एरीज में आया है तो आपको अपनी जो ऊर्जा है, उस मेष राशि है क्योंकि मंगल की राशि, तो आपके अंदर बहुत ऊर्जा है, तो उसको आप संचालित करें, अच्छे रूप से उसको संचालित करें, अदरवाइज यहाँ पे आपको प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, चोट एक्सीडेंट आपको दे सकता है, ठीक है। अब आप अपनी जन्म कुंडली में कब कब आपको सावधान रहना है, आपको सावधान रहना है कि मंगल कब कब आपके लगन में पंचम या नवम में गोचर कर रहा है। जहां पर आपका मंगल गोचर करेगा वहां पर ये राहु आपकी एनर्जी को लेके जाएगा। फॉर एग्जाम्पल दशम में गया तो आपके वर्क प्लेस, आपके उस सब कार्यों में परिवर्तन या वहां पर जल्दबाजी, अग्रेशन, ये सब दिखाएगा, ठीक है। अगर ये राहु का गोचर मान लीजिए आपकी कुंडली में, मान लीजिए अगर ये मंगल आपकी कुंडली में यहां बैठा हुआ है या यहां बैठा हुआ है या यहां बैठा हुआ है, तो आग लगने की दुर्घटना, करंट लगना, जल्दबाजी होना, एक्सीडेंट, चोट, ये सब लड़ाई झगड़े, ये सब आपको देगा, ठीक है। पुलिस केसेस होना, पुलिस के चक्करों में पड़ना, ये सब आपको दे सकता है। अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें, आपको अग्रेशन में नहीं आना है, ठीक है। भाइयों के साथ झगड़े हो सकते हैं, ठीक है। प्रॉपर्टी से रिलेटेड मैटर्स में आप बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें, घर में चोरी होना, ये सब चीजें होंगी अगर मंगल आपका लगन पंचम या नवम में है तो ये आपके साथ ये इंसिडेंट शो करेगा, ठीक है। दूसरा हेड का है तो मैंने कहा कि इस समय आप अपने सर पे राहु को हावी ना होने दो तो आपके लिए सही रहेगा, ठीक है। आप अपनी पर्सनालिटी में बहुत ज्यादा परिवर्तन देखेंगे। अब राहु लगन में तो हो सकता है आप बहुत ज्यादा एक्सरसाइजेज करना स्टार्ट कर दें, बहुत ज्यादा आप अपने ऊपर ध्यान देना, ऑब्सेशन हो जाए अपने को लेकर के, यार मुझे ऐसे दिखना है, मुझे ऐसे करना है, तो जो जोश में पता चला जिम जा रहे हैं, वहां पे जहां तीस किलो उठाना चाहिए, शरीर का जो एक होता ना कि आप तीस किलो उठा सकते हैं लेकिन आप पचास उठा रहे हैं जोर जोश में, तो कहीं ना कहीं वो फिर आपके बैकबोन, आपके कमर के हिस्से को ब्रेक कर सकता है। तो थोड़ा इस तरीके से आप अपने इन चीजों का ध्यान रखें, ठीक है। अब मान लीजिए आपके चार्ट में गुरु बैठा हो, फॉर एग्जाम्पल हम बात कर रहे हैं एरीज, है ना। अब मान लीजिए राहु यहाँ गया, अब मान लीजिए आपकी जन्म कुंडली में गुरु यहाँ बैठा हो, यहाँ बैठा हो, यहाँ बैठा हो, गुरु आपकी कुंडली में नवम और बारहवें का लॉर्ड है फॉर एग्जाम्पल, तो कहीं आपको यात्रा, धर्म विशेष की तरफ आपकी बहुत ज्यादा रुचि, धार्मिक कार्यों में आपको इन्वॉल्व करना, गुरु से मिलना, गुरु के साथ चीटिंग होना, ठीक है, चांडाल लोग आपको विजिट कर सकते हैं, आप आपसे कुछ मांग सकते हैं, आपको ठग भी सकते हैं, तो थोड़ा सावधानी रखें। दूसरा, आप देखो राहु एक क्लाउडेड विजन देता है। अगर राहु का गोचर लगन में हो और जुपिटर को देख ले तो एक क्लाउडेड विजन देता है, आप सोच समझ नहीं सकते, आप, आप जो है माया में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व हो सकते हैं। फॉरेन जाना, विदेशियों से जान पहचान होना उन लोगों के लिए अच्छा है। दूसरे कास्ट कल्चर में अगर जाना चाहते हो तो उनके लिए अच्छा है ये राहु का गोचर। अगर आपकी कुंडली में शुक्र को प्रभावित कर रहा है ये राहु, अगर लगन में शुक्र है, पंचम है, नवम में है, तो इस समय आपका ऑब्सेशन पैसा, फैमिली, गाड़ी और शादी, महिलाओं की तरफ आप अट्रैक्ट हो सकते हैं इस, इस पीरियड में। अगर शुक्र आपके लगन, पंचम या नवम में बैठा हुआ है और कहीं ना कहीं आपका शादी होने का योग बन सकता है, आपके जीवन में किसी लड़की का आने का योग बन सकता है। दूसरा, इसमें और चीजें ये हो सकती हैं कि अगर एक्स्ट्रा मैरिटल का अफेयर हुआ तो इस समय आप सावधान रहें थोड़ा सा, ठीक है। गलत डिसीजन की वजह से आपका वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम आ सकती है। पत्नी का स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है, ठीक है, क्योंकि राहु शुक्र के ऊपर से गोचर करता हुआ नजर आ रहा है। अब मान लीजिए राहु लगन में है, चंद्रमा आपके पंचम या नवम में है, तो माता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। आपके मानसिक तनाव के अंदर आप आ सकते हैं, आप सोचने समझने की क्षमता आपकी जो है गलत हो सकती है, तो बड़ों का मार्गदर्शन जरूर करें, लें, सॉरी। आपके फॉरेन यात्रा या लिविंग प्लेस में बदलाव डेफिनेटली आ सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि चंद्रमा अगर लगन, पंचम या नवम में है तो राहु इस तरीके से आपको रिजल्ट देगा, ठीक है। आप इस समय अपनी गंदी आदतों से, जैसे ड्रिंकिंग है या कुछ स्पेशली फूड को लेकर के आप थोड़ा सा विशेष ध्यान रखें, ठीक है। इसके अलावा अगर आपकी जन्म कुंडली में शनि बैठा हुआ है, शनि लगन में है, पंचम या नवम में है, तो किसी के देहांत होना बहुत क्लोज रिलेशन में, फॉरेन जर्नी या मुस्लिम लोगों की तरफ या मतलब एक डिफरेंट कल्चर के लोगों की तरफ आपका अट्रैक्शन होना या उन, उनके साथ आ, कोई you know नया जॉब स्टार्ट होना, ठीक है, कोई नया जॉब, या अपने करियर में आप एक क्लाउडेड विजन देखेंगे कि यार आ, मुझे ये जॉब नहीं करना, मुझे कुछ और जॉब करना है, मुझे ये वाली कंपनी में काम नहीं करना, मुझे कुछ और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन आना। दूसरा, आप जिस कंपनी में काम करते हैं, जिस जिस जो भी आपका व्यवसाय है, वहां पर आप देख सकते हैं कि कंपनी का बंद होना, डिपार्टमेंट का मर्ज मर्ज होना, वहां पर आपको ना वर्क प्लेस में ये बदलाव देगा, ठीक है, बदलाव देगा, आपके जॉब प्रोफाइल में बदलाव लाएगा, ठीक है।
इस तरीके से यहाँ पे चीजें हो जाएंगी। और फॉरेन जाने के लिए, फॉरेन की जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अच्छा होता है, ठीक है। और सेहत का विशेष ध्यान रखें अपने, क्योंकि राहु अगर लगन से जा रहा है और शनि को देख लेगा तो प्रॉब्लम करेगा आपको। आपकी सेहत का विशेष ध्यान रखने की आवश्यकता है। टांगों और वो सब में इश्यूज आपको देगा, ठीक है। दो दो मैलिफिक है, एक तो शनि लगन में है, राहु उसके ऊपर गोचर जा रहा है, पंचम में शनि है, नवम में शनि है, तो कहीं ना कहीं आप मिसअंडरस्टैंडिंग या कुछ बदलाव करेंगे जरूर अपने आ, काम में, बिजनेस हो चाहे करियर हो, ये आपको बदलाव देगा यहाँ पे। बुध अगर बैठा हुआ है, मान लीजिए बुध लगन में है, पंचम या नवम में है, राहु का गोचर हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आप इस चीज का ध्यान रखें कि आप देखिए मरकरी आपका थर्ड हाउस है और मरकरी आपका छठा भाव है, तो ये रोग स्पेशली स्किन से रिलेटेड इश्यूज होना, नर्वस सिस्टम से रिलेटेड इशू होना, आपकी बुआ या मौसी की तरफ उनको प्रॉब्लमेटिक चीजें होना, ठीक है। आप हो सकता है कि गलत कोर्स या गलत अपने विषय जो सब्जेक्ट आप पढ़ रहे हैं उसमें आप कुछ बदलाव करें, सोचें कि मुझे ये नहीं करना चाहिए, मुझे कुछ और करना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से आपकी बुद्धि को भ्रमित करता है, ठीक है। आपके दोस्त बनेंगे जो फॉरेन से जुड़े होंगे, डिफरेंट कास्ट कल्चर से जुड़े होंगे, ठीक है। ये सब आपके यहाँ पे होगा अगर बुध बैठा हुआ है लगन पंचम या नवम में। दूसरा, आपकी यात्राएं बहुत करवाएगा आपसे, है ना, ऑब्सेशन हो सकता है, लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए राहु जिस भी प्लेनेट के ऊपर से गोचर करे, there will be new beginning, नई शुरुआत वहां पे करवाता है, because Rahu is the beginning. So Rahu transit in lagna, there will be opening of new karma for you, ठीक है। राहु और केतु का बहुत बड़ा रोल है आपके जीवन में किसी को लाना और किसी से दूर करना। अगर सूर्य लगन में है, पंचम या नवम में है, तो आपका मेल चाइल्ड या आपके पिता को विशेष ध्यान देना है अपनी हेल्थ पे, ठीक है। हो सकता है कि आपको पिता के साथ कुछ इशू हो जाए। आपके अगर सूर्य स्थिति में बैठा हुआ है लगन पंचम या नवम में, तो क्या होगा कि आपके पिता को स्वास्थ्य संबंधी, आपके यश में कमी, ये सब चीजें आपको देखने को मिल सकती है, गवर्नमेंट से प्रॉब्लम आ सकता है। तो राहु केतु जब लगन या सप्तम में आते हैं तो किसी न किसी को आपके जीवन में लेकर के आते हैं या किसी को आपसे दूर कर देते हैं। इसलिए शादी होना, संतान होना, ठीक है, नए रिलेशनशिप बनना और नए गुरु से मिलना, ये सब चीजें आपको राहु लगन में देगा, because there will be new opening of your karmas, ठीक है। सो ये मेष लगन वालों के लिए रिजल्ट, ठीक है। अब बात करते हैं टॉरस असेंडेंट वालों के लिए। अगर मान लीजिए टॉरस असेंडेंट है आपका, तो राहु आपके बारहवें भाव में जा रहा है, ठीक है, केतु छठे में आ रहा है, लेकिन हम राहु की बात कर रहे हैं। तो अभी आप देखेंगे कि अभी आप देखेंगे कि राहु यहाँ पे है, राहु की दृष्टि यहाँ पे है और यहाँ पे है, ठीक है। तो आपका चार, आठ और बारह एक्टिव है, यानी कि आपके बारहवां भाव में गया, यानी कि आपको अब अपनी नींद से जुड़े हुए या बारहवें भाव से जुड़े हुए कार्यों के प्रति बहुत लगाव या ऑब्सेशन देगा ये, ठीक है। फॉरेन जाना है, फॉरेन यात्रा आपसे करवा सकता है, आपके लिविंग प्लेसेस में बदलाव, आपके रहने और सोने के प्लेसेस में बदलाव ये करेगा, आपके वर्क प्लेस में भी एनवायरनमेंट को चेंज करेगा, यानी ट्रांसफर दे सकता है, ठीक है। ये सब आपका राहु बारहवें भाव में करवाएगा। अब ये बारहवें भाव में राहु गया तो आपके खर्चे को बढ़ाएगा, ठीक है। अब आप ये देखिएगा कि मंगल कहाँ पर है। मंगल जहां पर भी आपकी जन्म कुंडली में है वहां के रिजल्ट प्रोमिनेंटली आपको देगा। मान लीजिए थर्ड हाउस में है, ठीक है, थर्ड हाउस में है मान लीजिए, तो ये राहु आपके तृतीय भाव यानी छोटे भाई भाई संबंधों भाई बंधुओं से रिलेटेड और शादी से संबंधित ये सारे इवेंट आपको देगा, ठीक है। मंगल क्योंकि आपका सेवेंथ लॉर्ड है, लेकिन प्राइमरीली वो बारहवें भाव के रिजल्ट आपको देगा। तो इस समय जो आपका ऑब्सेशन या ध्यान आपका सबसे ज्यादा रहेगा बारहवां भाव यानी एक्सपेंडिचर्स, हॉस्पिटलाइजेशंस, फॉरेन और दूसरा मदर क्योंकि फोर्थ हाउस, प्रॉपर्टी, कंस्ट्रक्शन, इस पे आपके ये अठारह महीने मेन फोकस में रहने वाले हैं, ठीक है। इसके अलावा अपनी आंखों का विशेष ध्यान रखें, ठीक है। बारहवें भाव में है, अगर बारहवें भाव में मंगल बैठा हुआ है, ठीक है, शनि बैठा है, तो पाँव में चोट लगना बार बार, ठीक है, आ, और समस्या हो सकती है, ब्लड से रिलेटेड इश्यूज हो सकते हैं अगर मंगल वहां बैठा हुआ है। पति और भाई के लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक पीरियड रहेगा अगर मंगल बारहवें भाव में, चौथे भाव में या अष्टम भाव में बैठा हुआ तो, ठीक है। जुपिटर अगर बैठा हुआ है तो तो भी आपके किसी आ, अपने को बहुत करीबी को कोई कष्ट हो सकता है। फॉरेन जर्नी, अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें और भ्रम में आपको डालेगा। अगर जुपिटर आपका बारहवें भाव में, चौथे में और अष्टम में है तो ये आपको कहीं ना कहीं एक भ्रम में डाल सकता है, ठीक है। आपको एक क्लाउडेड विजन दे सकता है, आप कहीं आप आपकी पर्सनैलिटी में बदलाव लाएगा, आप कुछ और व्यक्ति हैं, आप हो सकता है स्पिरिचुअल हैं, लेकिन अब ये आपको कहीं ऐसी चीजों में इन्वॉल्व कर देगा जो मटेरियलिस्टिक चीजें हैं, जो भोग की चीजें हैं, ठीक है। अब बारहवें भाव में फायर साइन है तो आपको कोई ना कोई डिसीजन, अगर किसी के चार्ट में शुक्र बैठा हुआ है या कुछ और ग्रह बैठे हुए हैं तो कहीं ना कहीं बाहर कुछ रिश्तों में इन्वॉल्व हो जाना, ठीक है, extra marital affair kind of things, इस चीजों का ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसके अलावा अगर आपकी जन्म कुंडली में शनि बैठा है बारहवां भाव, ठीक है, तो भी आपको अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखना है। इसके अलावा आपके वर्क प्लेस में बदलाव, पिता की सेहत में परेशानी, स्पेशली अगर सूर्य भी कहीं पर आपका बारहवें, चौथे या अष्टम में है तो ये आपके पिता को कष्टकारी समय देगा, ठीक है। हालांकि गवर्नमेंट जॉब की तैयारी अगर कोई कर रहा है तो गवर्नमेंट जॉब उसकी लग सकती है, ठीक है। इसके अलावा आपकी जन्म कुंडली में राहु जब भी शनि के ऊपर से जाता है तो वो कहीं ना कहीं एक पीड़ादायक समय हो जाता है, ठीक है। और कहीं ना कहीं आपके जॉब लगना या आपके वर्क प्रोफाइल में बदलाव लाता है। राहु का गोचर शनि के ऊपर या उसके ट्राइन में फॉरेन जाने वालों के लिए बहुत अच्छा समय है, ठीक है। फॉरेन एजुकेशन, फॉरेन की यात्रा करनी हो तो उनके लिए ये सब रहेगा। और आपके मैंने कहा कि सोने के जो तरीका है, सोने का जो टाइमिंग है उसमें बदलाव जरूर देगा। राहु बारहवें भाव में गया तो इस तरीके से आपका मेन फोकस, आपका जो नया कर्म एक्टिवेट हुआ है that will be related to twelfth house, twelfth house, ठीक है, यानी कि बारहवां भाव, यानी व्यय का, हॉस्पिटलाइजेशन का, फॉरेन का और लिविंग प्लेस में बदलाव का ये समय हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा गोचर सिर्फ वही चीज एक्टिवेट करेगा जो आपके चार्ट में प्रॉमिस है। अगर आपका शुक्र बारहवें भाव में है, चौथे में, अष्टम में है, तो अपनी सेहत का, क्योंकि लग्नेश के ऊपर से जाएगा। दूसरा आपके वीनस आपकी वाइफ होती है तो उन उनकी लाइफ में भी कोई ना कोई परेशानी जरूर आएगी, लेकिन सडन गेन आपको हो सकते हैं, सडनली पैसा मिलना या कोई बड़ा लॉ, बड़ा फायदा मिलना, ठीक है, ये सब आपको राहु का गोचर जब शुक्र के ऊपर से आएगा और एक ऑब्सेशन देगा महिलाओं की तरफ, पत्नी की तरफ, धन की तरफ, गाड़ी की तरफ, तो ये इन सब चीजों में आपको व्यय करवा सकता है, यानी कि ये सब चीजें आपको दे सकता है, ठीक है। इसके अलावा बुध बैठा हो बारहवें भाव में तो आप इस, आप ये देखिए, एक तो राहु बारहवें में गया और बुध आपका सेकंड लॉर्ड और फिफ्थ लॉर्ड है, ठीक, तो संतान को कष्ट, संतान से जुड़े हुए चीजों में विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है और पैसा हो गेन आपको मिल सकता है और सडन सडनली आपके एक्सपेंडिचर्स भी बढ़ेंगे अगर बुध वहां पे बैठा हुआ है बारहवें भाव में, ठीक है। अपनी वाणी पे विशेष ध्यान दें, ठीक है। अब हाँ, यहाँ पर ये हो सकता है कि अब आप, क्योंकि राहु ऑब्सेशन है और बुध आपका सेकंड लॉर्ड है, तो कहीं ना कहीं आपको ऑब्सेशन देगा किस चीज से, पैसों से लेकर पैसा कमाना है, कुछ नया लर्निंग, नया लैंग्वेज सीखना है, इस तरीके से ये सब आपको दे सकता है, ठीक है। क्योंकि बुध अगर बारहवें में है, चौथे में है, अष्टम में है, ये सारे रिजल्ट आपको मिलेंगे यहाँ पे, ठीक है। चंद्रमा है तो यात्राएं करवाएगा आपसे, ठीक है, यात्राओं पे खर्च करवाएगा आपसे और लिविंग प्लेस में बदलाव करवाएगा। आ, आपकी जो सिस्टर्स हैं उनकी लाइफ में कुछ परेशानी, उनको हेल्थ इश्यूज, ये सब आपको राहु यहाँ पे देगा। तो ये बात हुई टॉरस असेंडेंट की। अभी बात करते हैं हम जेमिनाई लगन की। जेमिनाई लगन के लिए राहु ग्यारहवें भाव में आ रहा है, ठीक है। अब हम ग्यारहवें भाव को देखें तो आपकी जन्म कुंडली में ग्यारहवां भाव इनकम का है, नो डाउट, ठीक है। अब ग्यारहवें भाव में आया तो आपके अंदर एक ऑब्सेशन देगा कि आप अपनी इनकम को बढ़ाएं, आपके लाभ को बढ़ाएं, ठीक है। तो सडन गेन और सडन लाभ तो बढ़ाएगा, अचानक ये बढ़ा सकता है, ठीक है, स्पीड अप करेगा, आपके एफर्ट्स को स्पीड अप करेगा। दूसरा राहु जो है, अब आप देखिएगा कि वन फाइव नाइन एक्सिस में है, मतलब उसका प्रभाव यहाँ पे आपके सप्तम भाव पे पड़ता है, तो जिनके शादी नहीं हुई है लिब्रा जेमिनाई लगन वालों की, या नई शादी का अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं, तो उनकी लाइफ में ये एक नई शुरुआत आपके रिलेशनशिप को लेकर के करवा सकता है डेफिनेटली। और आई uh, थिंक मैंने कहा कि राहु ग्यारहवें भाव में हो तो आपकी इनकम, पैसा और इन सब के लिए आपको बहुत ज्यादा ऑब्सेसिव बना सकता है, ठीक है। आपको नई अपॉर्चुनिटीज आपके धन कमाने के लिए ये राहु आपको देगा, ये तब तक गोचर सही है। अब मान लीजिए राहु का गोचर बुध के ऊपर से हो रहा है, तो बुध आपका लगन लॉर्ड है, आपका फोर्थ लॉर्ड है, ठीक है। तो ये क्या करेगा, आपके लिविंग प्लेस में बदलाव करवाएगा, ठीक है। आपकी माता, या हो सकता है आप नया घर कंस्ट्रक्ट करवाएं, या कुछ कुछ हो सकता है आप कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड कुछ काम करें, ठीक है। ये सब आपको यहाँ पे दे सकता है। दूसरा, आपकी मदर को, आपको अपनी मदर की सेहत का विशेष ध्यान रखना है, स्पेशली अगर बुध, मैंने कहा तीसरे भाव में है, ग्यारहवें में है या सप्तम में है, तो ठीक है। नए फ्रेंड्स बनेंगे, सोशल मीडिया, सोशल नेटवर्क या यूट्यूब, फेसबुक, Instagram या कुछ इससे जुड़े हुए जो काम है उससे आपको लाभ देगा, ठीक है। आपके नेटवर्क को बढ़ाएगा, फॉरेन तक लेके जा सकता है, फॉरेन के कॉन्टैक्ट्स बढ़ेंगे, अजनबी लोग आप आपको हेल्प करेंगे, आपको उनसे प्राप्त होगा धन, ठीक है। ये सब चीजें आपके यहाँ पे देगा ये, ठीक है। अब मान लीजिए गुरु बैठा है, ठीक है, वही सब कि अगर थर्ड हाउस में गुरु बैठा है, सप्तम में बैठा हुआ है, ग्यारहवें में बैठा हुआ है, तो गुरु एक तो आपका सेवेंथ लॉर्ड है, टेंथ लॉर्ड है, तो कार्य परिवर्तन। दूसरा मैंने कहा कि आप नए ऐसे रिलेशनशिप में आ सकते हैं, आपके जीवन में ऐसा कोई व्यक्ति आ सकता है जिसको आप पहले से नहीं जानते हैं, उनके साथ शादी होना, उनके साथ रिलेशनशिप आना, ठीक है, या उनके साथ किसी तरीके का पार्टनरशिप आप कर सकते हैं। दूसरा मैंने कहा राहु जब गुरु के ऊपर से आया तो आदमी, Rahu is a clouded vision, Rahu clouded vision था, राहु माया है, तो जुपिटर जो जीव है उसके ऊपर से राहु का गोचर उसको माया में लीन कर देता है, ठीक है, मटेरियलिस्टिक चीजों में लीन कर देता है, उसके पीछे भागना स्टार्ट करता है और कहीं ना कहीं फिर उसको स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां या बहुत सारे ऐसे, इस समय उनको अपनी सेहत पे विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है, उनकी पर्सनैलिटी में बदलाव जरूर देता है राहु का ट्रांजिट गुरु के ऊपर से हो तो, ठीक है। फॉरेन जाने के लिए अच्छा होता है, मैंने कहा राहु का गोचर चंद्रमा के ऊपर से, गुरु के ऊपर या शनि के ऊपर से, अगर आप ऐसा कुछ प्लान कर रहे हैं तो उसमें आपको सक्सेस दे सकता है। ये राहु का गोचर है और संतान प्राप्ति का भी योग बनता है इस लगन में।
मान लीजिए राहु का गोचर आपके दशम भाव में हुआ, ठीक है, तो दशम भाव किस चीज का है? पहली बात आपके कार्य क्षेत्र में परिवर्तन, नई शुरुआत आपके कार्य में, ठीक है। दूसरा आपके वर्क लिविंग प्लेस में बदलाव, ठीक है। दूसरा अगर यहाँ पे कोई मैलेफिक प्लैनेट बैठा हुआ है तो आपको डाउनफॉल दे देगा, लिटिगेशंस दे देगा वहां पे, ठीक है। आपको वहां पे दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है अपने वर्क प्लेस पे। आपका एनवायरनमेंट चेंज होने वाला, काम करने की जगह बदलने वाली, काम करने का तरीका बदल जाएगा। आप कुछ नए शुरुआत करें, ऑब्सेशन देगा किस चीज के लिए? स्टेटस के लिए, स्टेटस के लिए, like I want to achieve this thing. तो आप अगर जॉब की तैयारी कर रहे हैं, कुछ कुछ एम्प्लॉयमेंट चाहते हैं, तो उसमें ये राहु आपको सक्सेस जरूर देगा, ठीक है। और सेकंड हाउस को देखेगा तो फैमिली, धन, इन सब की तरफ आपका सबसे ज्यादा ध्यान जाने वाला है, ठीक है। आप चाहेंगे कि ज्यादा से ज्यादा पैसा कमाया जाए, ठीक है। आपके शब्दों में अब राहु आ जाएगा, आपकी वाणी में अब राहु का प्रभाव आएगा, तो डबल मीनिंग बातें करना या कुछ ऐसी मीनिंग बातें करना जो लोगों को होता है ना, डुअल वे में बात करता है ऐसा आदमी। राहु दशम में हो तो राहु दस में दुनिया बस में है ना। पॉलिटिक्स में ज्वाइन करना चाहते हैं या कुछ राजनीति से जुड़ना चाहते हैं तो उनके लिए ये बहुत अच्छा समय हो सकता है, ठीक है। और इसके अलावा आप ये देखें कि यहाँ पे मंगल हो, अगर सूर्य है तो पिता आपकी आंखों से संबंधित डिजीज या फादर इन लॉ को कुछ परेशानी, ये सब गवर्नमेंट से आपको कुछ परेशानी हो सकती है ऑलरेडी अगर गवर्नमेंट से किसी कनेक्शन में जुड़े हैं, ठीक है। अगर राहु रिजल्ट जो देता है वो शनि के हिसाब से देता है। अगर शनि अच्छा चल रहा है गोचर में तो राहु आपको अच्छे रिजल्ट देगा। अगर शनि किसी इवेंट को दिखा रहा है तो राहु वही इवेंट को डिलीवर करता है। तो Rahu Ketu are delivery boys, Rahu Ketu are delivery boys. तो शनि को देखें कि आज शनि का गोचर क्या दिखा रहा है। अगर वो खराब कंडीशन दिखा रहा है गोचर में, जैसे कुंभ में जाएगा, अगर वो खराब दिखा रहा है तो खराब होगा, आपको स्ट्रगल देगा आपके करियर में। अगर वो अच्छे दिखा रहा है तो अच्छे रिजल्ट देगा, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा हो सकता है कि अगर मान लीजिए चंद्रमा बैठा हुआ है दशम में, सेकेंड हाउस में या नवम में, तो मैंने कहा लिविंग प्लेस में बदलाव, यात्राएं, माता को स्वास्थ्य संबंधी परेशानी, और आपके अंदर भी एक आपकी पर्सनैलिटी में बदलाव। क्यों? क्योंकि चंद्रमा आपका लग्नेश है और चंद्रमा आपका माइंड है, तो आपके अंदर वो चीजें आएंगी, कहीं ना कहीं मानसिक तनाव से आप घिर जाएंगे। उस समय अपने मेडिटेशन करिए, खान पान अच्छा रखिए, सुबह जल्दी उठिए, ये सब मेडिटेशन करिए तो आप कंट्रोल में रहेंगे, ठीक है, आपके थॉट्स कंट्रोल में रहेंगे, ठीक है। अगर जुपिटर यहाँ बैठा हो तो ये आपके लिए खराब समय हो सकता है। आप इन्वॉल्व हो सकते हैं बहुत ज्यादा किसी रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशंस में, क्योंकि नाइन्थ का लॉर्ड है, लेकिन साथ साथ अपनी सेहत का भी विशेष ध्यान रखें। कुछ नई लर्निंग, कुछ नया ज्ञान प्राप्त करने के लिए आपको फेक गुरुओं से आप सावधान रहें इस पीरियड पीरियड में, और आपके अंदर एक कंप्लीट चेंज लाएगा, आपका एक way of living, way of thinking, उसमें बदलाव लाता है अगर राहु का गोचर आपके गुरु के ऊपर से हो रहा है तो, ठीक है, नई शुरुआत आपसे जरूर करवाएगा, ठीक है, स्पीड अप करेगा। आप, आप बहुत ज्यादा एफर्ट्स करने वाले हैं, स्पेशली आपका फोकस आपका टेंथ हाउस यानी आपका कर्म क्षेत्र रहने वाला है, ठीक है दोस्तों। तो ये आपका यहाँ पे गोचर की बात हुई। अब आप इसमें भी थोड़ा ध्यान रखिएगा कि अगर आपकी कुंडली में ऑलरेडी मंगल राहु, बुध राहु कुछ ऐसे खराब योग बने हुए हैं तो उन खराब योगों को एक्टिवेट करेगा, उससे रिलेटेड परेशानी आपको ज्यादा होंगी। मान लीजिए चंद्रमा राहु की युति बनी हुई है सेकंड हाउस में, टेंथ हाउस में या आ, आ, आपके छठे भाव में, तो क्या होगा? प्रॉब्लम क्रिएट होगा, डेफिनेटली मदर को प्रॉब्लम क्रिएट होगा, आपके खाने पीने की चीजों में बदलाव दे देगा। अब राहु आपके सेकंड हाउस को देख रहा है तो आप देखिए खाने पीने की चीजों की तरफ, जैसे चॉकलेट खाना, कॉफी ज्यादा पीना, मतलब एक फूड हैबिट्स में भी बदलाव देगा, ठीक है। आंखों का स्पेशली ध्यान रखना है अगर सूर्य बैठा हुआ है, ठीक है। तो ये आपको अब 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 सूर्य के ऊपर से जा रहा है तो क्या करेगा, आपको माइग्रेन के इशू होना या ऐसी सर आंखों में भारीपन की शिकायत, ये सब आपको देगा। तो इस इसलिए आप जो है अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखें। तो ये आज का वीडियो था आ, गोचर पर आ, मेष से लेकर मीन तक। आप में से जो लोग कोर्सेज और कंसल्टेशंस लेना चाहते हैं तो मैं आपको नंबर लिख देता हूं, क्योंकि हो सकता है मैं वीडियो को एडिट ना करूं। और आप में से जो नक्षत्र कोर्स और प्रेडिक्टिव कोर्सेज में जाना चाहते हैं कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट डिटेल्स इस प्रकार हैं, फ़ोन नंबर है, आप लिख लीजिए three eight three eight seven five zero five. यहाँ पर इस नंबर पे आप कंसल्टेशन और कोर्सेज के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो आज पसंद आया होगा। बताने को एक लगन के ऊपर बहुत कुछ बोला जा सकता है, बट कहीं ना कहीं समय जो है कम है, तो चलिए लेते हैं इजाजत। प्रणाम।